हलो योट्यूब, मॉर्निंग एपिसोर हाजीर है एक नए वीडियो के साथ गाईज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि जब मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए लेटेस्ट अब्डेट के लिए डाउनलोड कीजिए बिफोर न्यूज एब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ब्लू स्क्राइब के बारे में ब्लू स्क्रीन ओफ डेट को हम लोग B.S.O.D के नाम से भी जानते हैं B.S.O.D हमारे सिस्टम में तब इनकाउंटर करता है जब सिस्टम किसी हेवी एरर से रिकवर नहीं हो पाता है ये टर्म B.S.O.D इसलिए कहलाता है क्योंकि ये प्रॉब्लम अपने एरर मैसज को शो करने के लिए कंप्यूटर के स्क्रीन को ब्लू कर देता है ब्लू स्क्रीन ओफ एरर कंप्यूटर को डेमिच से बचाने के लिए एक अलर्ड की तरह खाम करता है Blue Screen appear होने के बाद user को system को operating condition में रखने के लिए reboot करना पड़ता है अब हम लोग बात करते हैं Blue Screen of Death के reasons के बारे में कि यह क्यों होता है इसका पहला जो कारण है वो है overheating Blue Screen of Death के reason में overheating एक important reason है जो CPU और graphic card के heat होने से होता है इसका दूसरा जो reason है वो है bad memory Bad memory management एक बहुती बड़ा reason है BSOD का जब memory management system memory use system को सही से manage नहीं कर पाता है तो various resource के बीच में memory conflict होती है जिसके वज़े से Blue Screen of Death हो जाता है इसका तीसरा जो reason है वो है corrupt registries क्योंकि कभी-कभी new software या hardware के installation से हमारी registry corrupt हो जाती है जो के Blue Screen of Death का reason मन जाता है इसका fourth reason जो है वो है virus कभी-कभी virus हमारे device को damage कर देता है और बहुत सारे resources को occupy भी कर देता है और same time में बहुत सारे programs को एक साथ start कर देता है और इसके वज़े से Blue Screen of Death की problem हो जाती है इसका जो fifth reason है वो है power supply issues कभी-कभी inadequate power supply की वज़े से hardware हो जाता है और हमें Blue Screen of Death के problem को face करना परता है इस वीडियो में इतना ही आगे के वीडियो में हम देखेंगे कि Blue Screen of Death की problem को किस तरह से solve करते हैं उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा गाइस प्लीज लाइक, कमें, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूले आपकी एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेशन देगी वीडियो बनाने के लिए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और कमेंट में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा मेरी IGTV वीडियो देखने के लिए follow करें मुझे Instagram पे link description में दीवी है चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ